हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? एक न्यूज़ है जिसने हम सबका ध्यान आकर्षित किया है, वो है रिलायंस फ्यूचर ग्रुप डील के बारे में। मतलब क्या रिलायंस इंडस्ट्रीज फ्यूचर रिटेल को एक्वायर करने वाली है या किशोर बियानी के बिजनेस को टेक ओवर करने वाली है? ये न्यूज़ काफी दिन से हमारे सामने थी और इसकी सुगबुगाहट हम सब देख रहे थे, सुन रहे थे। और फ्यूचर रिटेल का शेयर जो लगातार अपर सर्किट में चल रहा था, अब वो दो दिन से लगातार गिरने के सिलसिले में आ गया है। एक सौ पचास रुपए का हाई लगाने के बाद में वो एक सौ अट्ठाईस रुपए तक नीचे गिर गया है। समझने वाली बात है दोस्तों कि इस डील का फैक्ट क्या है, ये डील होगी या नहीं होगी, होगी तो इसका इम्पैक्ट किस पे क्या पड़ने वाला है, इसको पूरा एनालिसिस करते हैं। इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना पड़ेगा। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर ले, बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखें ताकि सभी नोटिफिकेशंस आपको टाइम पे मिल सके। दोस्तों, कुछ ही दिनों पहले हम बात कर रहे थे कि मुकेश अंबानी का रिलायंस इंडस्ट्रीज कैसे डेट फ्री होगा। अपने जियो प्लेटफॉर्म के स्टेक सेल और राइट इश्यूज के बाद हम सब इस प्रेडिक्शन के चक्कर में थे कि रिलायंस क्या इतना इन्वेस्टमेंट लेके डेट चुकाएगा या फिर नया एक्सपेंशन करेगा, क्योंकि रिलायंस का मोटो हमेशा से ग्रोथ ओरिएंटेड रहता है। इतना जल्दी हमें आंसर मिलेगा ये हमें शायद किसी को पता नहीं था। रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात चल रही है फ्यूचर ग्रुप के हेड किशोर बियानी के साथ में। जी हाँ, आपको सबको मालूम ही होगा ये। और डील ऑलमोस्ट डन होने की कगार पे है। फ्यूचर ग्रुप का पूरा कंट्रोल मुकेश अंबानी के पास आ जाने वाला है अगर ये डील कंप्लीट हो जाती है। Kishore Biyani almost future group से बाहर निकलने वाले हैं और अपनी ही कंपनी में उनका सिर्फ एक नाम मात्र का स्टेक रह जाएगा। ये न्यूज आते ही फ्यूचर ग्रुप के शेयर्स में गिरावट आने लगी। इस पे भी हम बात करेंगे कि एक पैटर्न एस्टेब्लिश करेंगे ताकि आप सब लोगों को आगे से पता रहे कि कोई स्टॉक्स का पैटर्न कैसा होने वाला है, वो किस तरह से बिहेव करेगा। रिलायंस के शेयर्स में भी कुछ खास परफॉर्म नहीं किया इस न्यूज के आने के बाद में। इस न्यूज का सिग्निफिकेंस है क्या, इन्वेस्टर्स के पैसे का क्या होगा, अगर आपके पास फ्यूचर ग्रुप के शेयर्स हैं तो क्या करें, ये सब बातों के लिए हम चर्चा करेंगे, पर पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। उससे पहले दोस्तों, घर बैठे बैठे अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं और बिल्कुल सही सोच रहे हैं, जियो फेसबुक डील ने काफी पॉजिटिव सेंटिमेंट्स किया है मार्केट में। इसके लिए आपको सबसे पहले एक डीमैट अकाउंट खोलना पड़ेगा और वो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए Angel Broking के लिंक को क्लिक करके खोल सकते हैं। Angel Broking देश का number one full time broker है, जहां आप चंद घंटों में अपना डीमैट अकाउंट ओपन करके ऑनलाइन ट्रेडिंग की शुरुआत कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो देर मत कीजिए और आज ही Angel Broking से अपना अकाउंट खोलने के लिए नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक कीजिए। अब समझते हैं फ्यूचर ग्रुप का डेट इश्यू और कोरोना का double mark. Future group India के होम ग्रोन बिजनेस का एक बहुत बड़ा जायंट है जिसमें सारी कंपनीज एक साथ हैं। इंडिया के रिटेल और फैशन इंडस्ट्री में बड़े नाम जैसे Big Bazaar, Food Bazaar, lifestyle stores, Brand Factory, Central, ये सब फ्यूचर ग्रुप के अंदर में है, शायद ही लोगों को पता होगा। इसके अलावा इंटीग्रेटेड फूड्स एंड एफएमसीजी में भी फ्यूचर ग्रुप का प्रेजेंस है। लेकिन फ्यूचर ग्रुप का डेट सिचुएशन काफी खराब होता जा रहा है। सितंबर 2019 में उनका टोटल डेट था बारह हजार सात सौ अठहत्तर करोड़, twelve thousand seven seventy eight crore, जो मार्च 2019 में eleven thousand four sixty three crore था। किशोर बियानी कंपनी के ऑनर है, जो 75% शेयर्स किशोर बियानी ने अपने लेंडर्स को प्लेज करके रखे हुए हैं। फ्यूचर ग्रुप को बड़ा झटका तब आया मार्च 2020 में, जब फ्यूचर कॉर्पोरेट रिसोर्सेज ने अपने डेट पेमेंट डिफॉल्ट किए, जिसकी वजह से आईडीबीआई ट्रस्टशिप सर्विसेज ने फ्यूचर रिटेल में अपने शेयर्स इन्वोक कर दिए। इस डेट डिफॉल्ट के बाद में आया एक और झटका कोरोना का, जब फ्यूचर ग्रुप का सबसे फायदेमंद वेंचर बिग बाजार के शॉप्स को लॉकडाउन के चलते बंद करना पड़ा। शायद यही वो पॉइंट था कि जब किशोर बियानी ने फ्यूचर ग्रुप के स्टेक सेल करने के लिए कोशिश शुरू कर दी होगी। अब समझते हैं कि रिलायंस के साथ ये डील की डिटेल्स हैं क्या।
फ्यूचर ग्रुप में ऑलरेडी अमेजन का 3.2% और अजीम प्रेमजी का 6% स्टेक है, इसीलिए शायद किशोर बियानी ने डील के पहले हाफ में इन दोनों से बात करनी शुरू कर दी। रिलायंस के साथ भी डील की नेगोशिएशन चालू थी, लेकिन फाइनली जाके डील फाइनलाइज हुई रिलायंस के साथ ही। इसका प्राइमरी रीजन ये माना जा रहा है कि फ्यूचर ग्रुप का डेट सिचुएशन को पूरी तरीके से ठीक करने के लिए सिर्फ रिलायंस का डील ही सुटेबल था। इस डील को फाइनल करने के लिए फ्यूचर ग्रुप की तीन listed entities Future Retail, Future Lifestyle Fashions and Future Supply Chain Solutions को पहले मर्जर करना होगा, उसके बाद रिलायंस इसको एक्वायर करेगी। इस कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर की वजह से अभी भी डील का पूरा पूरा प्लान क्लियर नहीं हो पाया है। रिलायंस चाह रही थी कि उनके 15 जुलाई के एजीएम से पहले पहले डील को अनाउंस कर दिया जाए, लेकिन शायद सिचुएशन ऐसे परमिट नहीं करेगी, क्योंकि पहले फ्यूचर ग्रुप की रिटेल कंपनीज को एक साथ मर्जर करना पड़ेगा और फिर रिलायंस को उसको एक साथ खरीदना पड़ेगा। इसके लिए किशोर बियानी पूरी तरीके से फ्यूचर रिटेल की कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे। कुछ छोटे फ्यूचर ग्रुप के बोर्ड में शायद वो इस डील के बाद भी कंट्रोल में रहेंगे, जैसे फ्यूचर फैशन एटसेट्रा, लेकिन रिटेल सेक्टर में उनका कंट्रोल खत्म हो जाएगा। इस डील के बाद अमेजॉन एंड अजीम प्रेमजी के फ्यूचर ग्रुप में इन्वेस्टेड शेयर्स का क्या स्टेटस होगा, ये भी देखने के लायक होगा। इन्वेस्टर्स का मानना यह है कि अमेजॉन, प्रेमजी इन्वेस्ट एंड ब्लैकस्टोन, इन सब के लिए नई कंपनी में शेयर्स मिलेंगे, लेकिन पूरी डील क्लियर होने में भी अभी टाइम है। अब समझते हैं रिटेल वॉर चल क्या रही है अमेजॉन रिलायंस के बीच में। अमेजॉन के साथ टक्कर देने के लिए रिलायंस ने पहले ही जियो मार्ट का अनाउंसमेंट कर दिया था। अब अगर फ्यूचर ग्रुप के ह्यूज सप्लाई चेन और रिटेल इंफ्रास्ट्रक्चर को एक्वायर किया गया तो ये काफी बड़ी डील साबित हो सकती है। रिलायंस का ये पूरा प्लान अब काफी क्लियर दिखाई दे रहा है। जब से उसने फेसबुक के साथ डील किया ताकि व्हाट्सएप पेमेंट सिस्टम चालू कर सके, फिर उसने कैसे एक के बाद एक टेक फर्म को जियो का स्टेक सेल किया ताकि टेक इनोवेशन के मामले में वो अमेजॉन के साथ कंपीट कर पाए। उसके बाद फ्यूचर रिटेल को एक्वायर करने का एक मास्टर स्ट्रोक कहा जा सकता है। लेकिन क्या ये इंडियन बिजनेस सिनेरियो के लिए अच्छा साबित होगा? एक कंपनी का मोनोपोली होने वाला है शायद इंडियन मार्केट में, ऐसा भी लग रहा है। फ्यूचर ग्रुप के शेयर्स में काफी दिनों से अपर सर्किट लग रहे थे और इस डील की न्यूज आते ही वो सीधा नीचे आ गया। ये इन्वेस्टर्स के लिए चिंता की बात है, क्योंकि अभी तक जब फ्यूचर ग्रुप के बाकी कंपनीज मर्जर नहीं होती, डील कंप्लीट नहीं होगी। और रिलायंस की इस डील के बाद शेयर्स का क्या होगा? क्या फ्यूचर रिटेल के शेयर्स को कुछ और नाम से लॉन्च किया जाएगा या फिर कोई और प्रपोजिशन के साथ लाया जाएगा? ये सारी बातें काफी चिंताजनक है इन्वेस्टर्स के लिए, और इसलिए इन्वेस्टर्स के लिए मेरी एडवाइस यही है कि कभी भी कंपनी के शेयर्स अगर रेगुलरली अपर सर्किट टच करें तो बहुत सावधान हो जाना चाहिए। पहले उस कंपनी का डेट डिटेल्स चेक करें, फिर उसके बाद ही उसमें इन्वेस्टमेंट करने की सोचें। सिर्फ कोई एक स्टॉक ऊपर जा रहा है इसका यह मतलब नहीं है कि वो खरीदने के लायक हो गया। पूरा सच जाने के बाद ही तभी किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए। ऐसा नहीं होता कि अगर कोई दो बड़े नाम सामने आ गए हैं और वो डील कंप्लीट जब तक नहीं होगी तो आपका पैसा खतरे में आ सकता है। इसलिए आपको हमेशा सोच समझ के ही निवेश करें। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये न्यूज, इस न्यूज का विश्लेषण, इस न्यूज का एनालिसिस आपके काम आया होगा। और अगर आप चाहते हैं ऐसी न्यूज आपको हमेशा मिलते रहें तो प्लीज चैनल पे बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों से शेयर करें ताकि नॉलेज सभी को पहुंच सके। Thank you so much for watching this video. Take care, bye bye, जय हिंद।